दोस्तों, आज की वीडियो में आपको प्रॉपर तरीके से सिखाऊंगा कि किस तरीके से आप एक मोशन सेंसर का यूज करके आउटपुट में अपना कोई भी लोड ऑन करा सकते हैं। अभी आप देखेंगे यहाँ प्रॉपर तरीके से लाइट है। अगर इस मोशन सेंसर के ऊपर मैं अपने हाथों से अंधेरा कर दूँ तो आप देख पाएंगे कि आउटपुट में मेरा लोड ऑन हो जाएगा। जैसे ही दिन निकलेगा, मतलब उजाला होगा, तो आपका लोड जो है वो ऑफ हो जाएगा। आप देख सकते हैं कुछ सेकंड का टाइम लेता है मोशन सेंसर, लोड मेरा ऑफ हो गया है। अगेन जब शाम को अंधेरा होगा, मोशन सेंसर के ऊपर लाइट जाना बंद होगी, तो फिर से आउटपुट में लोड ऑन हो जाएगा। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करूंगा इस मोशन सेंसर के बारे में, जो आप देखेंगे एक Day Night Motion Sensor है। इसको बनाया है रेट्रॉन कंपनी ने। सबसे अच्छी बात है कि यहाँ प्रोडक्ट की दो साल की आपको वारंटी मिल जाती है। प्रॉपर तरीके से पहले मैं इसका अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ, उसके बाद हम इसका प्रॉपर तरीके से कनेक्शन समझ लेंगे। आप चाहते हैं इस मोशन सेंसर पर और भी सारी वीडियो देखना तो आप मेरे चैनल पर जा कर के यहाँ मैं आपको एक लिंक दे दूँगा, वहाँ से प्लेलिस्ट में जा कर के बाकी सारी भी वीडियो देख सकते हैं किसी भी मोशन सेंसर के ऊपर। आपको इसको खोल के दिखाऊँ तो आप देखेंगे यहाँ मेटल का एक पत्ती मिलता है आपको। यहाँ दोस्तों आपको फास्टनर और पेच मिल जाता है और नीचे रखा मिलता है आपको एक पॉली कैप के अंदर सेंसर। इस बॉक्स के अंदर दोस्तों एक यूजर मैनुअल भी मिलता है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ यूजर मैनुअल को आप डिस्क्रिप्शन में PDF में डाउनलोड कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन से ये यूजर मैनुअल को पढ़ सकते हैं। दोस्तों आप देखेंगे ये I P fifty four rated है, मतलब आपको हमेशा इसको कुछ इस तरीके से इंस्टॉल करना है कि पानी इसके ऊपर से आए तो ढल जाए। कोशिश करना है कि आप इंडोर में लगाएं, जैसे आपका कहीं बरामदा है या कहीं बाहर छज्जा निकला है घर के, उसके नीचे लगा दें जिससे कि पानी ना आए। फिर भी अगर आपको आउटडोर में लगाना पड़ रहा है तो ट्राई करें कुछ इस तरीके से इसको लगाने का। तो प्रॉपर तरीके से हम इंस्टॉलेशन कर लेते हैं और इसके कनेक्शन आपको समझाता हूँ कि किस तरीके से कनेक्शन करने हैं। दोस्तों स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से आप इस स्क्रू को पहले रिमूव करेंगे और इसके बाद जो इसमें एक लोहे का, ये मेटल का आपको जो इसका स्टैंड मिलता है, इस स्टैंड को आपको कुछ इस तरीके से हुक करना है इसके वायर को बचा करके, और इसके अंदर आप स्क्रू लगा करके इस स्टैंड को प्रॉपरली टाइट कर लेंगे एक स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से। दोस्तों आप इंस्टॉलेशन देख पाएंगे कि जो इसके अंदर होल था उसके अंदर ये पिन चला गया है और यहाँ हमने स्क्रू लगा दिया। अब कुछ इस तरीके से इसको बॉल के ऊपर आपको फिट करना है। तो जल्दी से हम कनेक्शन समझ लेते हैं। कनेक्शन समझने के लिए यहाँ मैं एक पावर सप्लाई का यूज कर रहा हूँ, इसको थोड़ा साइड में हटा देता हूँ। दोस्तों इस सप्लाई का मैं यूज करूँगा यहाँ पावर देने के लिए, जहाँ मैंने फेज और न्यूट्रल दिए हुए हैं। साइड में यहाँ मैंने टर्मिनल बॉक्स या फिर आप इनको कनेक्टर कह सकते हैं, ये कनेक्टर यूज कर लिए हैं क्योंकि सेंसर के वायर मैं यहाँ कनेक्टर में लगाऊंगा और कनेक्टर के आउटपुट में आपको एक मैं बल्ब लगा करके दिखाऊंगा। इस बल्ब को ऑपरेट करूंगा, आप चाहें तो कोई भी लाइट इससे ऑपरेट करा सकते हैं सेंसर से। यहाँ दोस्तों आप देखेंगे आपको तीन वायर मिलते हैं इस सेंसर के अंदर, जिसमें से एक इनपुट जो ब्राउन वायर है इसके अंदर हम फेज देंगे, जो ब्लू वायर है इसके अंदर हम न्यूट्रल देंगे और यहाँ जो रेड वायर है इससे हम फेज को आउट कर लेंगे। जो हमारा आउटपुट रहेगा उसको न्यूट्रल देने के लिए आप इसी पॉइंट से न्यूट्रल दे सकते हैं। दोस्तों इन तीनों वायर का कनेक्शन हम इस टर्मिनल में कर देते हैं। दोस्तों कनेक्शन कैसे करने हैं मैं आपको प्रॉपर तरीके से यहाँ समझाऊँ तो एक वायर लेकर के यहाँ हम जो फेज सप्लाई है वो इसके ब्राउन वायर पर कनेक्ट कर देंगे इस टर्मिनल में, और एक दूसरा वायर लेंगे जो हमारा कोई भी कलर का वायर हो सकता है, उसको हम न्यूट्रल की जगह कनेक्ट करेंगे जहाँ से हम इसको सप्लाई दे रहे हैं। तो यहाँ से मैं न्यूट्रल कनेक्ट करूँगा और न्यूट्रल को इसका जो ब्लू वायर है यहाँ पर कनेक्ट कर दूँगा कुछ इस तरीके से। दोस्तों सेंसर का कनेक्शन प्रॉपर तरीके से हो गया है जैसा कि आप देख सकते हैं। अब हमें लोड का कनेक्शन करना है, तो फिलहाल आपको यहाँ मैं एक बल्ब का कनेक्शन करके दिखाता हूँ। बल्ब या लोड के अंदर दो वायर होते हैं, फेज और न्यूट्रल। तो न्यूट्रल वाला वायर हम इसी पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे क्योंकि हमारा ये न्यूट्रल वायर है, ये कॉमन, और जो हमारा फेज वायर है इसको हम रेड वाला जो वायर है सेंसर का आउटपुट यहाँ कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों लोड का कनेक्शन हमने कर लिया है जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ एक बल्ब कनेक्ट कर दिया है। लेकिन आपको लोड कनेक्ट करते हुए हमेशा ध्यान देना है कि सेंसर से डायरेक्टली आप 10 एम्पियर तक का लोड कनेक्ट कर सकते हैं, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हैं यूजर मैनुअल में लिखा हुआ है। जैसा कि मैंने पहले ही बताया है कि आप यूजर मैनुअल को डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको 10 एम्पियर से भी ज़्यादा लोड कनेक्ट करना है, अगर मैं आपको देसी भाषा में बताऊं कि 10 एम्पियर कितना होता है, तो 100 वाट के आप लगभग लगभग 7 या 8 बल्ब कनेक्ट कर सकते हैं इस सेंसर के थ्रू। आप इससे ज़्यादा लोड कनेक्ट करना चाहते हैं तो आपको लगाना होगा एक कॉन्टैक्टर। कॉन्टैक्टर से आप हैवी लोड को कनेक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्टर को ऑपरेट कराने के लिए हम इस सेंसर का यूज करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि कॉन्टैक्टर पर मैं वीडियो बनाऊं तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, मैं इसके ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। फ़िलहाल मैं इसको ऑपरेट करके दिखाता हूं। कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो मैं आपको समझाऊं। यहाँ आप देखेंगे कि इसको सेट करने के लिए एक ऑप्शन होता है लग्ज का, जहाँ एक नॉब है, नॉब को कम ज़्यादा करके आप लग्ज सेट कर सकते हैं, जहाँ माइनस और प्लस के दो सिंबल बने हुए हैं। कुछ इस तरीके से इसको सेट कर सकते हैं कि किस जगह पर आप इसको यूज कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप शाम को इस सेंसर से लाइटें ऑपरेट कराना चाहते हैं तो इसको नेगेटिव की तरफ करेंगे। अगर इसको दिन में लाइटें ऑन कराना चाहते हैं तो आप पॉजिटिव की तरफ इसको नॉब को घुमा देंगे। तो फ़िलहाल मैं सप्लाई को ऑन कर लेता हूँ। यहाँ से सप्लाई मेरी ऑन है, लेकिन जिसको इनपुट दिया है वहाँ से भी मैं सप्लाई को चालू कर देता हूँ। यहाँ से सप्लाई मेरी ऑन है, इसको जो इनपुट दिया है वो भी मैंने ऑन कर दिया है, लेकिन मेरा आउटपुट में जो बल्ब है ये ग्लो नहीं हो रहा है। पहले मुझे सेंसर के ऊपर अंधेरा करना पड़ेगा। जैसा कि आप देख रहे हैं, जैसे ही मैंने अपने हाथ से सेंसर को ढका मेरा आउटपुट ऑन हो गया है।
तो उम्मीद है कि आप प्रॉपर तरीके से समझ गए होंगे। जैसे ही उजाला होता है ये सेंसर फिर से लाइट को बंद कर देगा, मतलब जैसे ही दिन होगा ये लाइट फिर से बंद हो जाएगी। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आई होगी। अगर आप सेंसर से रिलेटेड सीरीज़ देखना चाहते हैं तो इधर वाली प्लेलिस्ट पर क्लिक करके देख सकते हैं। अगर आप स्टार्टर से रिलेटेड वीडियोज़ देखना चाहते हैं तो इधर वाली प्लेलिस्ट पर क्लिक करके देख सकते हैं। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो सब्सक्राइब कर लेना ऐसे यूजफुल वीडियो देखने के लिए। जल्दी ही मिलूंगा एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।